Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज की वीडियो में मैं आपको ये सिखाने वाली हूँ कि आप कलश को वरलक्ष्मी व्रत के लिए या किसी भी और महालक्ष्मी की पूजा के लिए आप नारियल को माता लक्ष्मी का रूप कैसे दे सकते हैं, नारियल को कैसे डेकोरेट कर सकते हैं, ये सिखाने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। इस पूजा में जो नारियल होता है उसे सबसे पहले हल्दी से रंगा जाता है। तो ये जो नारियल है इस पर हम अच्छे से हल्दी लगा लेंगे। तो हल्दी को आप एकदम लिक्विड फॉर्म में रखें, बहुत पतला कर लें, ज़्यादा गाढ़ी ना करें, एकदम पतला करके अगर आप लगाएंगे तो वो अच्छे से लग जाएगी। इसके बाद हमें और क्या लेना है, ये पूजा मेनली साउथ इंडिया में करी जाती है, तो ये साउथ इंडियन कुमकुम है। साउथ इंडियन कुमकुम यानी सिंदूर जो होता है वो थोड़ा मरून कलर का होता है, तो वो ही इस पूजा के लिए मैं आपको यूज़ कर कर दिखा रही हूँ। तो ये देखिए जो कोकोनट है, नारियल है, उस पर मैंने अच्छे से हल्दी लगा ली है। ये कुमकुम वैसे तो हमारे यहाँ शिरडी में भी मिलता है, पर जैसा मैंने आपको पूजा विधि में बताया था कि जो अम्मा है, जो हमारी फैमिली फ्रेंड है, उन्होंने हमें ये कुमकुम जो साउथ इंडिया में मीनाक्षी टेम्पल है चेन्नई के मदुरई में, वहाँ से देवी माता का ही, लक्ष्मी माता का ही कुमकुम लाके दिया था। तो वही ये कुमकुम है, ये बहुत ऑस्पिशियस है, बहुत पावन है। तो ये देखिए इस प्रकार से सबसे पहले जो हमारे नारियल की चोटी है, ऊपर की जो टॉप है, उस पर हम अच्छे से ये जो हमारा कुमकुम है यानी सिंदूर है उसे लगा लेंगे। मैं आपको इस वीडियो में दो डिज़ाइंस बताने वाली हूँ कि दो डिज़ाइन से आप किस प्रकार से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो ऊपर तो आपको लगाना ही है, उसके बाद बहुत सिंपल है इसे डेकोरेट करना। आपको बीच में बस एक छोटी सी बिंदी लगा देनी है। थोड़ा सा आप ये जो कुमकुम है इसे थिक रखें, हल्दी आपको थोड़ी लिक्विड फॉर्म में रखनी है, पर ये जो कुमकुम आप लगाएंगे ये थोड़ा सा थिक फॉर्म में रखें। इसके बाद ये देखिए we draw करते हुए नीचे की साइड में जो हमने बिंदी बनाई है उसके नीचे की साइड में अब हम we draw करते हुए इसे ऊपर को लेकर लग, जाकर लगाएंगे। तो इस प्रकार से ये हमारा वी शेप बन जाएगा और अब हम इसे ऊपर को ले लेंगे। तो ये एक बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बन जाएगा। तरह तरह के डिज़ाइंस बनाए जाते हैं, आप अपनी क्रिएटिविटी के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स बना सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में दो इजी डिज़ाइंस बताने वाली हूँ कि कैसे आप ये कलश को डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये देखिए वो वी के नीचे भी मैंने एक बिंदी लगा दी है। अब मैं आपको दूसरा डिज़ाइन बता देती हूँ। तो दूसरे डिज़ाइन के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस एक सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। ऊपर तो आपको वैसे ही कुमकुम लगा लेना है जैसा हमने पिछले वाले में लगाया था। उसके बाद हम ऐसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और उसके नीचे एक बिंदी लगा देंगे। तो अगर आपको मेरा वीडियो यूज़फुल लगा हो, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल sai khushi creations को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, बाकी फेस्टिवल्स की जानकारी के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। एंड इस वीडियो को अपने सगे संबंधियों के साथ, रिलेटिव्स के साथ, फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। So thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.